जय हिंद टू ऑल वेटरन्स। जी हाँ, सभी भूतपूर्व सैनिकों को प्यार भरा नमस्कार, राम राम, जय हिंद। जी हाँ, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमारे पास निकल के आ गई है, लक्ष्मण जी का भी है और यहाँ पे सत्येंद्र जी का भी है। और इसमें पूरा मुद्दा है कल का, मतलब दिनांक आज 24 जुलाई की सैनिक खबरों में आप सभी का स्वागत है। दिनांक 23 तारीख कल आपको पता होना चाहिए कि भूतपूर्व सैनिक एक लाख से भी ज्यादा जंतर मंतर पर आए तो क्या हुआ, किसको ज्ञापन दिया गया, क्या निष्कर्ष निकला, किस किस मांगों के ऊपर आवाज उठाई गई और कितने लोग आए थे और क्या क्या हुआ, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। साथ ही सैनिक समाचार भी आपको बताएंगे, कुछ वैकेंसीज, कुछ वेलफेयर की न्यूज़। तो सबसे पहले हम बढ़ते हैं अपने न्यूज़ की तरफ। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर ले, ताकि आपको OROP और एक्स सर्विसमैन से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपके फ़ोन पर आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। आप यहाँ देख रहे होंगे लक्ष्मण जी का निकल के आया आज जंतर मंतर पर सैनिक ने OROP मुद्दे के साथ राजस्थान सरकार द्वारा सैनिक पुनर्वास, मतलब कि आप लोगों को एक चीज पहले पता होनी चाहिए कि हमारे भूतपूर्व सैनिक जो 20 फरवरी से अपनी मांगों को लेकर चढ़ बढ़कर अपने जो प्रदर्शन या फिर अपनी आवाज को बुलंद कर रहे थे, उनका कल दिनांक 23 तारीख को जंतर मंतर पर संसद का घेराव का था। लेकिन यहाँ पे भूतपूर्व सैनिक एकजुट हुए और उन्होंने अपनी आवाज़ों को बुलंद तो किया, लेकिन उतना सक्सेस तो नहीं हो पाया। बट मैं बता दूं आपको कि आपने जितना भी सहयोग और सपोर्ट किया है उसका बहुत ही बहुत धन्यवाद। आपने सभी को वीडियो शेयर किया, आप चढ़ बढ़कर कमेटी का हिस्सा बने, आप रैली में आए, तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। दिल्ली में OROP में भी यहाँ पे सैनिकों ने सैनिकों को जातियों में बांटा गया। आप मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि उसका मुद्दा जंतर मंतर पर उठाया गया। यहाँ पे जो जंतर मंतर पे भूतपूर्व सैनिक अपनी मांग को लेकर देख रहे हैं कैसे चढ़ बढ़कर आवाज़ें उठा रहे हैं, लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आ रही है। साथ ही आप यहाँ भी देख पाएंगे कि भूतपूर्व सैनिकों का पूरा हमारे पास यहाँ पे अपडेट निकल के आ गया है। तो आशा है कि आप 23 और 6 तारीख को, जैसे आपने 23 तारीख को सपोर्ट किया वैसे ही 6 अगस्त को ऐतिहासिक रैली है रामलीला मैदान पे। जी हाँ, रामलीला मैदान में भूतपूर्व सैनिक को जरूर अपने अपने मांगों और हित के लिए आएं और आवाज उठाएं, क्योंकि अब नहीं तो कभी नहीं। ये है आर या पार की लड़ाई भूतपूर्व सैनिकों की। वीडियो पर पहली बार है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में और भी कुछ अपडेट्स ऐसे ही देते रहूंगा। अभी फिलहाल इतना ही, और कुछ अपडेट होगा तो आगे आपको मिल जाएगा। जय हिंद।